Rajasthan BJP के अध्यक्ष डॉक्टर सतीश पूनिया हमारे साथ हैं, हम उन्हीं से बातचीत करते हैं क्योंकि Rajasthan में कुछ ऐसे विषय हैं जो कि Ashok Gehlot सरकार के चार साल में BJP को भी नहीं सुहा रहे हैं। उनका यह कहना है कि आम जनता का मोह धीरे धीरे भंग होता जा रहा है। चार साल Ashok Gehlot सरकार के पूरे हो चुके हैं, सरकार का दावा है कहीं कोई एंटी इनकम्बेंसी नहीं है, सब तरफ खुशहाल है, आर्थिक विकास की दर डबल डिजिट पे पहुंच चुकी है।
ये तो तेईस में पता लगेगा कि जब फॉर्च्यूनर की सवारियां बचेंगी तब Rajasthan की जनता इसका एहसास कराएगी कि राम राज्य है या खुशहाली है या यहाँ अराजकता है, अकर्मण्यता है, नकारापन है, भ्रष्टाचार है। आज का मुख्य प्रश्न तो ये है कि जो कांग्रेस पार्टी की Ashok Gehlot की काम करने का जो तरीका है उसमें एक नज़ीर और बन गई, जिसमें रॉबर्ट वाड्रा को Rajasthan के किसानों की बेशकीमती ज़मीन को बेनामी तरीके से सवा सौ बीघा ज़मीन को उसको आवंटित कर दिया गया अपने पिछले कार्यकाल में आठ से तेरह के बीच में, और ये उससे पहले तक तो इनकार करते रहे, कोई एविडेंस नहीं है। लेकिन अब जब हाईकोर्ट में वाड्रा की कंपनी के मैनेजर ने जब एसएलपी दायर की और हाईकोर्ट ने जब मना किया तो ये स्पष्ट हो गया कि कहीं ना कहीं धुआं है तो आग भी है, और इससे स्पष्ट हो रहा है कि Ashok Gehlot के काम करने के तरीके क्या हैं। न खाता न वही, जो सोनिया गांधी कहे वही सही। तो रॉबर्ट वाड्रा को उपकृत करने का ये काम पिछले चार वर्षों में सबसे बड़ी उपलब्धि तो ये है कि दामाद जी को खुश करने के लिए Rajasthan के किसानों की आत्मा को रोना पड़ा, ये काम जरूर किया। अपराध चरम सीमा पर हैं, आठ लाख इकतीस हजार मुकदमे बांध गए हैं, सत्रह बलात्कार रोज, सात हत्याएं रोज। न सड़क पर व्यक्ति सुरक्षित है, न घर में सुरक्षित है, न अस्पताल में सुरक्षित है, न स्कूल में सुरक्षित है। कुल मिलाकर जो बेरोजगारी है वो चरम सीमा पर है। सत्तर लाख बच्चे और उसमें अवसाद जाने वाले, अवसाद में जाने वाले बच्चे, आत्महत्याएं करने वाले बच्चे, ये अपने आप में सरकार की उस रीट की चीट से लेकर तमाम जो लीक अभी तक हुए, सरकार के वीक होने का उससे बड़ा प्रमाण नहीं हो सकता। राहुल गांधी ने पैदल यात्रा की, पर वो शायद हर बारह किलोमीटर पर यदि तलाशते तो एक न एक करप्ट व्यक्ति एसीपी के जरिए ट्रैप होता हुआ पकड़ा गया। यानी एक फहरिस्त है भ्रष्टाचार की कि बारह किलोमीटर उसकी लंबाई है कि यहाँ इतने किलोमीटर पर भ्रष्टाचार होता है। किसानों से ठगी करी। मेरे खुद के जब सवाल के जवाब में सरकार बताती कि अठारह हजार किसानों की ज़मीन नीलाम हो गई। साहूकार के चंगुल में नेशनलाइज बैंकों के जो कर्जे थे न चुका पाने के कारण उनको निराशा हुई। ये कहा उन्होंने था, हमने नहीं कहा। उन्होंने कहा कि दस दिन में कर्जे माफ करेंगे। कुल मिलाकर Rajasthan के चार साल की बानगी है कि हमने इस तरीके की नकारा, निकम्मी, भ्रष्ट, अकर्मण्य सरकार नहीं देखी।
किसानों से ठगी की बात कर रहे हैं, उन्हीं किसानों का सरकार का ये कहना है कि कर्ज माफी हुई है, नेशनलाइज बैंक का कर्ज माफ करना BJP की सरकार का काम है। सेकंड, उन्होंने यह भी कहा कि अब किसानों को भी पेंशन दी जाएगी।
नहीं, किसानों को पेंशन तो ऑलरेडी भारतीय जनता पार्टी की मोदी जी की सरकार ने प्रावधान किया हुआ है। ये तो केवल केंद्र की योजनाओं को तोड़ तोड़ मरोड़ के पेश करने का काम करते हैं। रही बात नेशनलाइज बैंकों के कर्जे की, तो क्या उन्होंने इस बात को उल्लेख किया था क्या कि या तो राहुल गांधी को समझाते पर्ची देने से पहले कि किन बैंकों के माफ़ हो सकते हैं। कोऑपरेटिव बैंक के जो पिछली सरकार ने, भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने 20 लाख किसानों के 14,000 करोड़ के कर्जे पहले से माफ़ कर चुके थे, उन्हीं कर्जों को उन्होंने माफ़ किया। नेशनलाइज बैंक से लेके दूसरे जो कर्जे थे उसके बारे में कभी कांग्रेस ने स्पष्ट नहीं किया। राहुल गांधी ने तो एक शब्द में कहा था कि दस तक गिनती गिनूंगा और किसानों के पूरे कर्जे माफ़ हो जाएंगे। पूरे का मतलब फिर पूरे ही होता है।
सर, ओल्ड पेंशन स्कीम पे क्यों केंद्र सरकार बार बार ब्रेक लगा रही है? कल फिर निर्मला सीतारमण जी ने बोला कि हम वो पैसा नहीं दे सकते, एम्प्लॉय का पैसा है, गहलोत सरकार के लिए हम कर्मचारियों को दे रहे हैं, क्या बुरा है?
इस मामले में गहलोत राजनीति कर रहे हैं और उनको लगता है कि इस तरीके के मुद्दों से उनकी नैया पार होगी, लेकिन कर्मचारियों को हर बात से सरोकार है। और ये भी पता है कि जब एनपीएस की बात हुई थी तो मुख्यमंत्री खुद थे उस पर हस्ताक्षर करने वाले, राय देने वाले। मुझे लगता है कि लीपापोती कर रहे हैं, पर क्योंकि अभी इसके बारे में बहुत सारी चीज़ें चर्चा और तय होनी है, तो उसके बाद ही कुछ कहना मुनासिब होगा।
लेकिन Rajasthan के 25 एमपी क्या इस इशू को उठाएंगे? क्योंकि Rajasthan के 5 लाख सरकारी एम्प्लॉय से जुड़ा यह मामला है। आपकी पार्टी भले ही राजनीतिक विचारधारा उसकी अलग है, लेकिन है Rajasthan के लोगों के हित की सोचने वाली।
देखिए, इसके बारे में तो पार्टी के फोरम पर भी और सरकार के फोरम पर भी ठीक से चर्चा होनी है, तो मुझे लगता है कोई ना कोई योग्य समाधान किसी न किसी रूप में निकलेगा। इतना कह सकता हूं कि Ashok Gehlot की नीयत साफ नहीं है, वो केवल इसको सियासी मुद्दे की तरह इस्तेमाल करना चाहते हैं।
एक आखिरी सवाल, चुनावी साल में आप भी कदम रखने वाले हैं, कुछ खास जिसे लेकर जनता के बीच जाना चाहेंगे BJP?
देखिए, अभी तक तो Rajasthan के चाहे किसान हो, चाहे बेरोजगार हो, चाहे भ्रष्टाचार हो, चाहे Rajasthan के एक विकसित Rajasthan की कल्पना, उसके बारे में सिर्फ बयान और चर्चाएं होती रही। हमारी कोशिश है कि हमारी पार्टी सत्ता में आएगी तो हमें समाधान की दिशा में जाना है। Rajasthan में आज क्या कुछ नहीं है। गुजरात की जब इससे चर्चा होती है, मध्य प्रदेश की होती है, महाराष्ट्र की होती है, हरियाणा की होती है, तो Rajasthan की चर्चा भी होनी चाहिए। Rajasthan में पर्यटन में, खेती में, पशुपालन में, डेयरी में, खनिज संपदा में, हर दृष्टि से Rajasthan पूरे तरीके से संपन्न है। दिक्कत तो ये है कि यहाँ इलीगल माइनिंग ने पूरे माइंस को ख़राब कर दिया, उसके सोर्सेज को ख़त्म कर दिया और माफिया पनप गए। मुझे लगता है कि एक प्रतिबद्ध तरीके से हमें एक्शन प्लान की ज़रूरत है। तो हम लोग इस बात के लिए संकल्पित हैं कि तेईस में आएंगे ही, बहुमत के साथ आएंगे, लेकिन समाधान के साथ आएंगे।
सर, पर्चे जो लीक हो रहे हैं उस पर कुछ कहना चाहेंगे, क्योंकि आपकी पार्टी शायद बार-बार इस इशू को उठाती भी रही है, कड़े कानून होना चाहिए। अब तो ये कह रहे हैं राष्ट्रीय सुरक्षा कानून के तहत मामला दर्ज होगा, संपत्ति जब्त होगी। पिछले चाहे रीट की बात करें, कांस्टेबल या पटवारी किसी भी एग्जाम की बात करें, कहीं आपको कुछ ठोस एक्शन नजर आ रहा है? क्योंकि रीट की परीक्षा का जो बात किया जाए तो जिस कोर्ट में ये मामला दर्ज किया गया, ग्यारह महीने से वहां जज ही नहीं है, तीन सरकारी वकील बदल गए, ऐसे तो दो साल में भी ट्रायल पूरी नहीं होगी।
देखिए, सरकार की उदासीनता साफ तौर पर दिखती है। ऐसा लगता है कि बेरोजगार नौजवानों के प्रति उनकी संवेदनाएं मर गई, क्योंकि पेट काट कर जो बच्चा कोचिंग करके परीक्षा देकर नौकरी के सपने देखता है, वो देखता है, माँ बाप देखते हैं, तो वो जब बच्चा अवसाद में आत्महत्या करता है तो हत्या नहीं है, वो सिस्टम की हत्या भी है और उस बच्चे की हत्या है जिसकी दोषी Ashok Gehlot सरकार है। और इसलिए नकल के बारे में केवल बयान तक सीमित है, न ठोस कानून बना, न फास्ट ट्रैक में हुआ, न सीबीआई को दी गई, न उन पर रासुका लगा। कुल मिलाकर मुझे लगता है कि इसमें कहीं न कहीं कांग्रेस पार्टी के सरकार के नुमाइंदे इसमें शामिल थे, उनका संरक्षण था। ये मैं नहीं कह रहा, उस समय जारोली ने उस एपिसोड पर रीट की नकल के वक्त ये कहा था। तो इसका मतलब कहीं ना कहीं इसमें राजनीतिक संरक्षण भी है और सरकार बड़े मगरमच्छों को बचाना चाह रही है।
तो आप सीबीआई इंक्वायरी की मांग क्यों नहीं करते? मान लिया सीबीआई राज्य सरकार का अधिकार है, ईडी की तो आप मांग कर ही सकते हैं, केंद्र में भी आपकी सरकार है।
ईडी ने कुछ एक्शन किए थे और मैं तो यही कहता हूं कि सरकार को यदि इतनी नैतिकता है तो उनको सीबीआई को दे देनी चाहिए।